दार में एक आजीबो गरीब मामला सामने आया है यहां दूले ने शेरवानी पहन कर फेरे लेने की इच्छा जाहिर की तो दूलेन की पक्षी ओर आये रस्तेदार नाराज हो गए परंपरा खेनुसार धूती कुर्ता पहन कर फेरे ना लेने पर उन्होंने मारपीट शुरू कर दी पत्थर तक फेकने शुरू कर दिये बाराती बच्छों को लेकर जैसे तैसे वहां से भागे हलाकि विवाद के बीच रात में दूला दुलन को लेकर धारा गया यहां भी कुछ रस्मे होनी थी लेकिन सुबह फिर से विवाद के बाद रस्मे पूरी नहीं हो पाई मारपीट में तीन से चार लोगों के घाल होने की जानकारी है मामला थाने पहुचा तो पुलिस ने दोनों पक्षों की रिपोर्ट पर केस दर्च कर लिया है शक्रवार को धार के अरजन कॉलोनी निवासी सुंदर लाल की बाराद धामनोत के पास मांगब यड़ा गाउं आई थी यहां फेरे के समय दोनों पक्षों में उस समय विवाद हो गया जब दुलहिन पक्ष की आए रिस्तदारों ने दूले और समदी के सेरवानी पहने पर आपत्ती ले ली उपरंपरा के अनुसार फेरे के समय में धोती कुरदा पहनने को कहने लगे जिसके बाद विवाद बढ़ गया मामला थाने पहुचा जहाँ पर दोनों पक्ष करीब 5 गंटे तक एक दूसरे पर मार पीट करने और पथर फेकने का रोफ लगाते रहे रात में दुलहन के धार आने पर साधी की रस में शनिवार सुवधार में ही निभाई जानी थी लेकिन यहां रस में निभाई जाती इसे पहले ही गाउम में वर पक्ष के रिस्तदार कुलदीप के घर पर लड़की पक्ष के रिस्तदारों ने हमला कर दिया चोटिल कुल दीप वहां से परिवार सहीद भाग कर धार आया और पूरी बात बताए जिस पर विवाद बढ़ा और शादी की रस्में एक बार फेर से टल गई हलाकि दोनों पाक्षापसी समझोते की कोशिशों में भी लगे रहे धामनोद थाना प्रपारी सुशील यद्वांसी के अनुचार दोनों ही परिवार थाने पर आये थे दोनों परिवारों के नहीं समझने के बाद पूलिस ने दोनों के खिलाब कारवाई करते हुए प्रकरण दर्च कर लिया है अब साधी करना काते हो राजबाटिका विवागर सरसुवधा योगत प्राकरदिक सुंदर्दा से ओड़ प्रोद राजबाटिका विवागर में इंगेज्मेंट, तिलक, शादी, रिशेप्शन, वेडिंग शूट, जन दिन पार्टी, जन मासा सहित, आन्यकारिक्रमों के लिए विवागर उपलप्त अपने मांगलिक कारेक्रमों को यादगार बनाएं शहर के मर्ध वातानुकूलित राजबाटिका मेरिज कारडन के साथ हमारा पता है राजबाटिका मेरिज कारडन, नैशनल हाइवे, जूला मोर, भुंटहा, रिवा, अधित चानकारी के लिए संपत करें 98270-04251